Learning Markets With Manish में आज हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का कल का डिस्कशन करेंगे। कल निफ्टी की वीकली एक्सपायरी है, उसका डिस्कशन कर लेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स जिनके कारण इंडेक्स में बड़े मूवमेंट्स होते हैं उनको भी समझने की कोशिश करेंगे एंड ये समझने की कोशिश करेंगे कि आज हमारा डिस्कशन कैसा था, मार्केट ने कैसे बिहेव किया और कैसा रहा आज का प्लान। इनफैक्ट मैंने live market में कहाँ पे बुकआउट करने बताया एंड बाई गॉड्स ग्रेस वो डे का लो था। आ, ऐसा नहीं है कि ये पहली बार मैंने किया है, बहुत बार मैंने ट्राई किया ही है ऐसे लोगों को हेल्प करने का। अब प्रॉब्लम कहाँ पे आती है कि लोगों का माइंडसेट ये हो गया कि जिस दिन मार्केट साइडवेज है उस दिन भी मतलब उनका पैसा बनना चाहिए। तो देखिए क्या होता है ना, हर दिन अलग-अलग सिस्टम होता है। कल भी मैंने हिंट दिया था कि नहीं आज ऑप्शन बायर्स को मौका मिल सकता है। मॉर्निंग में मैंने ग्रुप में भी ये चीज़ लिखा था कि आज ट्रेंडिंग मूव मिलना चाहिए। तो अब जिस दिन मूव है उस दिन बनाना है आपको, बनाइए। जिस दिन नहीं है उस दिन रो के कोई मतलब नहीं है ना। उस दिन फिर आप आ जाओगे अरे सर सारे यूट्यूबर ऐसे ही होते हैं, ये होते हैं, वो होते हैं। भाई बोल रहा हूँ कि साइडवेज रहेगा मार्केट फिर भी आप ट्रेड करोगे, उसके बाद बोलोगे कि लॉस हो गया। एंड जिस दिन ट्रेंडिंग मूव रहेगा उस दिन बोलोगे आप कि आज तो मैं ये काम में बिजी था, आज मैं वो काम में बिजी था। तो अब क्या कोई क्या कर सकता है? एट द एंड क्या है, हम मास को गाइड कर रहे हैं। डेली पचास हज़ार साठ हज़ार लोग वीडियो देख रहे हैं मास लेवल पे। अच्छा डेली बीस पच्चीस हज़ार लोग ग्रुप में मैसेजेस भी पढ़ रहे हैं। तो हम मास को गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। अब जो जिसको हेल्प हो जाए, अब जिसको हेल्प नहीं हो पा रही है अब कोई क्या कर सकता है। आपको अगर लगता है कि वीडियो देख के कोई फ़ायदा नहीं होता है तो मत देखिए ना, किसने आपको फोर्स किया है। यूट्यूब में एक ऑप्शन होता है डोंट रिकमेंड दिस चैनल का, तो वीडियो पे साइड में तीन डॉट में डोंट रिकमेंड दिस चैनल का ऑप्शन होता है, उसको क्लिक कर दिया करिए। आगे कमेंट सेक्शन में रहोगे कुछ नहीं होता है कि सारे यूट्यूबर बेवकूफ़ हैं, उनको कुछ नहीं आता है। देखिए क्या बात है ना कि आप भी एक बार काम करिएगा कि अरे एनीवेज छोड़िए, सब फालतू बकवास नहीं करते। चलिए आते हैं क्या डिस्कशन था वो देख लेते हैं एंड उसके बाद अगले क्या डिस्कशन रहेगा ये देख लेते हैं, ठीक है। चलिए पहले ये देख लेते हैं कि हमने डिस्कशन में क्या क्या किया था। तो और 11:20 पे जब लगा कि और टूट सकता है तो मैंने ये लिखा था स्पार्टन्स व्हाट्स योर प्रोफेशन। अब इसमें कमेंट तो 831 आए हैं, सब बहुत कम ही लोग समझ पाएंगे क्या चीज़। जो पुराने लोग हैं वो समझदार हैं, वो जानते हैं कि क्या मतलब है इसका। इसका एक्चुअल मतलब ये है कि what's our profession, trader trader trader. अब 11:47 में मैंने बुक 75%, ट्रेल रिमेनिंग 25% मैंने डाला और ट्वेल्व थर्टी फाइव पे मैंने डाला गुड नाइट। अब जिसको ओवर trading करनी है, क्योंकि मेरे को अब सोना भी था तो मैंने सोचा जिसको ओवर trading करनी है करो, अपना अपना ध्यान रखो तुम लोग, मेरे को कोई मतलब नहीं है, मेरा काम खत्म। अब ओवर trading करके कोई लॉस क्लिक करना चाहता है तो वो उसका उप-, उपाय है, ठीक है। ट्वेल्व थर्टी फाइव जब मैंने वो मैसेज डाला वही डे का लो भी है।
ठीक है, निफ्टी में भी वही है, बैंक निफ्टी में वही है, ऑलमोस्ट हर इंडेक्स में वही है, स्टॉक्स में भी वही है। अब कोई डे लो पे आपको बता पा रहा है कि भाई यहाँ पे बुकआउट कर लो, उसके बाद आपने नहीं किया तो वो आपकी गलती है, ठीक है। और रहा बात शॉर्ट साइड के ट्रेड्स का, तो देखिए डिस्कशन भी यही था मॉर्निंग में, और क्या डिस्कशन था देख लेते हैं चलिए। हाँ, मैंने ये लिखा था last night US markets were down but today morning Asian markets are positive led by Japan. If market open sideways today we will definitely have trending moves. Nifty sustain below 19770, keep trailing stop loss 19730 700। ये 810 के पास गया, वहां से टर्न करना चालू, 770 तोड़ा, फिर उसके बाद ऑलमोस्ट ही 723 का लो लगा के वहां पे रुक गया। तो जो हमने डिस्कस किया था उस हिसाब से थोड़ा बहुत हुआ भी। 810 के ऊपर अपसाइड मूव पॉसिबल था, हमने लिखा था, 810 के आसपास गया, 10-20 पॉइंट का मूव किया और वापस रिट्रेस कर गया। मैंने इसीलिए ऊपर में कोई स्पेसिफिक लेवल नहीं लिखा था क्योंकि मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि ऊपर का क्या टारगेट दूं, इसलिए मैंने लिखा 25-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस ट्रेल कर लीजिए। क्यों? क्योंकि पता नहीं है ऊपर कहाँ जा सकता है। जब खुले आसमान में मार्केट है तो आप कहाँ ले जाओगे उसको, तो वही बात हो गई। तो 25-30 पॉइंट का कोई स्टॉप लॉस ट्रेल करे, उसके बाद उसको मूव मिलना है जो मिलेगा, तो वही चीज़ होती है। जनरली मैं जो रेगुलर व्यूअर्स जानते हैं कि मैं अगर ऊपर का मेरे को कोई लेवल नहीं दिखाई देता तो मैं यही लिखता हूँ स्टॉप लॉस टिल मून, क्योंकि मेरे को नहीं समझ में आ रहा है ऊपर जाने का चांस है कि नहीं है, चांस होगा तो देखा जाएगा। Bank Nifty sustain below 43,650, keep trailing stop loss till 43,500, 300, 150। अब 43,650 के नीचे ही ये ओपन हुआ, ठीक है, एंड उसके बाद फर्स्ट कैंडल से ही उसी के नीचे टिका रहा, टूटते गया, एक बार यहाँ टूटा, फिर 11 बजे के आसपास मैंने स्पर्टन्स वाला जब मैसेज डाला था तो उसके बाद फिर ये यहाँ पे टूटा, ये 250 तक गया, यहाँ पे भी मैंने फिर आपको डाला कि भाई अब ख़त्म करो यार, हो गया, बस बस करो, अब कोई नहीं करेगा तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैंने गाइडेंस का इतना ही है। हमारी वीडियोस अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। स्टॉक्स के भी मूवमेंट से काफ़ी अच्छे खासे, किसी ने प्ले किया है नहीं किया वो उसके ऊपर है भाई, मैं बस गाइड कर सकता हूँ और वो डिपेंड करता है कि किसी ने कैसे किसको प्ले किया। अब आते हैं कि कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा। ग्रुप में भी देख रहा था प्रॉफिट परसेंटेज अच्छा था तो ठीक है, अच्छी बात है, प्रॉफिट परसेंटेज ठीक ठाक रहना चाहिए। और अब आते हैं कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा, बट उसके पहले आ, मैं एक ब्रोकर के बारे में आपको बता देता हूँ, सुन लीजिए, उसके बाद हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करेंगे। आए दिन आप लोग सुनते होंगे ना कि आज ये ब्रोकर ग्लिच कर गया, आज वो ब्रोकर ग्लिच कर गया, डिस्काउंट ब्रोकर तो सभी बेकार है। देखिए ऐसा है कि सिस्टम में ना दो तरह के ब्रोकर्स हैं, एक फुल सर्विस ब्रोकर, एक discount broker. Now difference is कि जो फुल सर्विस ब्रोकर होता है ना वो अपने क्लाइंट्स को ज़्यादा सर्विसेज प्रोवाइड करता है, इसीलिए वो फुल सर्विस ब्रोकर है। वो अपने क्लाइंट्स को एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड करता है, वो अपने क्लाइंट्स को अलग अलग तरह के trading and investment platform देता है, रिसर्च स्टडीज़ वगैरह करके देता है। और वो भी क्या है, बहुत ज़्यादा कोई कॉस्ट में अब डिफरेंस बचा नहीं है।
क्योंकि कंपटीशन का मार्केट है, सब लोग एक लिमिटेड कॉस्ट में आ चुके हैं, राइट। तो मैक्सिमम फुल सर्विस ब्रोकर्स का कैसा है, वो इन्वेस्टर्स के लिए अलग प्लेटफॉर्म बनाते हैं, ट्रेडर्स के लिए अलग प्लेटफॉर्म बनाते हैं। तो अगर आपको सच में Option Trading वगैरह में इंटरेस्ट है ना, तो Motilal Oswal का एक बहुत अच्छा चॉइस है, जहाँ पे वो आ, उन्होंने ऑप्शन स्टोर करके एक अपना बना के रखा है डेस्क, जहाँ पे क्या है आपको बहुत सारे Option strategies मिलते हैं। एंड जब भी ये Option strategies मिलते हैं ना, तो आप क्या करते हैं, इसमें से Option strategies को चुलो सिलेक्ट करते हैं एंड उसको आप यूज कर सकते हैं। एंड बेस्ट पार्ट, आपको एक मंथ, फर्स्ट मंथ में एफ एन ओ पे आपको जीरो ब्रोकरेज लगना है, ठीक है। अप टू वन थाउजेंड रुपीज़ ये ब्रोकरेज ऑफ करते हैं। तो आपको ट्रायल अगर करना है तो आप ट्रायल भी कर सकते हैं कि हाँ चलो ठीक है, आ, हम ट्राई करके देखते हैं कि ये ब्रोकर चलता कैसे है। तो आपको एक्सपीरियंस अगर होता है, ग्लिच फ्री चलता है, तो आप अपना यूज़ भी कर सकते हैं continue. Plus first year AMC free है, डिलीवरी ट्रेड्स पे जीरो पॉइंट टू परसेंट चार्जेस है, जो कि जैसे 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 आप अपना पोर्टफोलियो साइज बढ़ाते जाएंगे तो आप उनसे आगे बात करके अपना चेंजेस वगैरह का भी देख सकते हैं। और एक आपको personal adviser and research research वाला पर्सन भी मिलेगा, जो आपको जरूरत पड़ने में सही चीज़ें सजेस्ट भी करने की कोशिश करेगा, जितना उसको Knowledge हो वो अपनी तरफ से हेल्प करने की कोशिश करेगा। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप Motilal Oswal पे अपना रजिस्टर करके अपना अकाउंट ओपन करिए एंड उसके बाद अपना केवाईसी प्रोसेस कंप्लीट करके यहाँ पे trading जर्नी स्टार्ट करिए। आपने सुन लिया होगा, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में रहेगा, चेक जरूर कर लीजिए। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, मेरा ये जो बॉम्बे वाला सेमिनार है तो वो सेवनटीन दिसंबर को है। डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में रहेगा, चेक जरूर कर लीजिएगा उसको। सेवनटीन दिसंबर को है, रमाडा, जुहू वाले रमाडा में है। और काफ़ी viewer जो गुजरात साइड से हैं वो पूछते हैं सर अहमदाबाद का सेमिनार का, तो अहमदाबाद में भी प्लान्ड है फरवरी में मोस्ट लाइकली, एंड बैंगलोर में नेक्स्ट सेमिनार प्लान्ड है मार्च के आसपास का। तो अभी टेंटेटिवली यही सब प्लान्ड है, आगे का देखते हैं। एंड ये सेमिनार का जो कॉस्ट था हमने कम अप कर दिया है because we have been partner, we have been sponsored by Trade Genie also. तो ट्रेड जीनी ने कुछ कॉस्ट बियर किया है, जिसके कारण क्या है हमने रिड्यूस किया। ट्रेड जीनी के बारे में आप लोग डिटेल में गूगल कर लीजिएगा। चलिए आते हैं कि क्या डिस्कशन रहेगा आ, कल के लिए। सिंपल रखते हैं। एवरेज क्लोजिंग जो आई है एट हंड्रेड इलेवन के आसपास की आई है। कल के लिए लेवल दो मार्क करके रखिएगा, नाइनटीन एट हंड्रेड ऊपर में, सॉरी एट थर्टी ऊपर में एंड एट हंड्रेड नीचे में, ठीक है। ये दो लेवल्स का मार्क करके रखिएगा, कल एक्सपायरी है। अब आप अब नोटिस करिएगा तो कल भी मार्केट इस जोन में हर्डल लिया था, आज भी उसी जोन के आसपास टिका हुआ है। तो वही नाइनटीन एट थर्टी का लेवल मार्क करके रखिएगा। नाइनटीन एट थर्टी के नीचे अगर मार्केट रहता है ना तो फिर लॉन्ग साइड का तो नहीं स्कोप बनेगा। नाइनटीन एट थर्टी के ऊपर अगर मार्केट निकलेगा तो एक आपका अपसाइड स्विंग बन सकता है, जो कि इसको नाइनटीन एट सेवेंटी, नाइनटीन नाइन हंड्रेड तक लेके जा सकता है, ध्यान रखिएगा। डाउन साइड में नाइनटीन एट हंड्रेड क्रूशियल रहेगा। आज मार्केट ने बहुत शार्प अपमूव दिया है, मार्केट ने बहुत शार्प रिकवरी की है।
Led by few stocks it's okay, bank Nifty भी कंट्रीब्यूशन किया, लेकिन ध्यान ये रखिएगा कि ये डीआईआई वाली बाइंग है। 19800 के नीचे अगर मार्केट फिर से टिकता है तो फिर से वही प्रॉब्लम है, 19740, 19700 की तरफ मार्केट फिर से ड्रैग कर सकता है। तो ध्यान रखिएगा, दो लेवल्स हमको ध्यान रखने हैं। फर्स्ट लेवल ध्यान रखना है 19800 का, 19800 के नीचे मार्केट टिका तो 19740, 19700 की तरफ मार्केट मूव कर सकता है। अपसाइड में 19830 के ऊपर मार्केट जब तक है, जब तक नहीं जाता है तब तक बुलिश नहीं आएगा, लेकिन 830 के ऊपर अगर निकलेगा तो वही 25-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाइए, ट्रेल करते जाइए। देखिए फर्स्ट लेवल शायद 870, फिर सेकंड लेवल 8900 मिल सकता है आपको। ऑप्शन डाटा देखते हैं, ऑप्शन डाटा क्या कहेगा आपको। अच्छा, काफ़ी लोग telegram channel का लिंक का पूछते हैं, देखिए डिस्क्रिप्शन में रहता है, Cosmofeed का एक लिंक रहेगा, उसके थ्रू पेमेंट करके एंट्री करनी पड़ती है। आ, करना है करिए, नहीं करना है मत करिए, वीडियो को ढंग से फॉलो कर दीजिए बस। वीडियो को ढंग से फॉलो करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। ऑप्शन डाटा में देखेंगे तो 19800 पे अच्छी खासी कॉल राइटिंग है, 19800 पे पुट राइटिंग भी है, ठीक है। अब आप नोटिस करके देखो तो 19800 पे जो कॉल राइटर्स हैं वो 66 पॉइंट प्रीमियम के संग राइट करके रखे हैं, जबकि मार्केट अभी एवरेज क्लोजिंग दिया है 19800 10 11 के आसपास का ही। तो ये इंडिकेशन देता है कि कॉल साइड में फ्यूचर्स में प्रीमियम ज़्यादा है, ये दिक्कत देगा। ऐसा हो सकता है मार्केट तीस चालीस पॉइंट गैप अप खोले, कॉल में प्रीमियम ना बढ़े, ये एक प्रॉब्लम आएगी, तो वो ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है ये। 19800 पुट राइटर्स 23 पॉइंट प्रीमियम पे राइट करके बैठे हैं। अगर मार्केट 19800 के नीचे जाने लगा तो इनके पास तो बफर ही नहीं रहेगा बचने का, तो ये क्या है शार्प डाउन मूव ट्रिगर करके दे सकते हैं आपको, तो ध्यान रखिएगा। बैंक निफ्टी में आते हैं। अब काफ़ी लोग बोलेंगे सर बैंक निफ्टी बहुत रिकवर कर गया, अब बैंक निफ्टी बुलिश हो गया है, राइट। अब देखिए वो तो हर इंसान का अपना अलग अलग परसेप्शन होता है। जैसे अभी दो दिन पहले मैंने शायद 42,000 लिखा था तो काफ़ी लोगों का ट्रोल आया एक दो दिन से कि आपने 42,000 लिखा, गया नहीं मार्केट वहाँ पे, ये वो। आप ये समझो यार, लास्ट दो दिन में बैंक निफ्टी टोटल कितना बढ़ा, लास्ट दो दिन में जोड़ के बैंक निफ्टी 101 पॉइंट बढ़ा था। तो आपको खुद समझ में आ रहा है कि बैंक निफ्टी जैसा इंडेक्स जो 43-44,000 पे है वो दो दिन में सिर्फ 100 पॉइंट बढ़ा है, एंड उसके लिए आप आ गए मेरे को ट्रोल करने के लिए, तो <laughs> क्या लॉजिक हुआ? और वो जो बढ़ा उससे आया तो आज टूट गया, एक ही बार में एक झटके में टूट गया, क्या करोगे आप बताओ मेरे को आप, राइट। तो वही चीज़ होती है। कल के लिए लेवल्स क्या ध्यान रखना है, 43,400 नीचे में, 43,500 ऊपर में, रेंज को टूटने दीजिए। 43,500 के नीचे मार्केट अगर टिकता है तो वही वापस से ये लेके जा सकता है 43,250, फिर 43,100, 43,000 तक मार्केट ड्रैग कर सकता है। अपसाइड में क्या लेवल ध्यान रखना है, 43,500 का लेवल ध्यान रखना है। 43,500 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो एक शॉर्ट कवरिंग मूव आपको ट्रिगर होकर मिलेगा, जिसमें आप क्या अच्छा खासा अपसाइड आ, क्या आ, एक अपसाइड मूव मिल सकता है फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड के ऊपर, तो वो ध्यान रखिएगा एंड उसके हिसाब से उसको प्ले कर लीजिएगा, ठीक है। ये हो गया आपका मेन दो तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। नाउ फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड के ऊपर जब निकलता है ना, तो काफ़ी लोग जो आज शॉर्ट पोजीशन से ऐड करके गए हैं वो ट्रैप हो सकते हैं। एडवांटेज यहाँ पे ये है, इसकी जो मंथली एक्सपायरी होगी वो भी मंथली एक्सपायरी दोनों थर्सडे को होगी, तो अब उसके कारण होगा क्या कि इसका प्रीमियम थोड़ा सा कंपेरेटिवली कम डिके हो रहा होगा निफ्टी से, तो ट्रेंडिंग मूव अगर इसमें मिला तो ये ज़्यादा बेटर प्लेबल रहेगा। तो वो ध्यान रखिएगा कि फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड के ऊपर अगर निकला तो forty three six fifty seven hundred तक ईजी मूव पॉसिबल है। बट फोर्टी थ्री फोर हंड्रेड के नीचे अगर ये टिकता है, वापस एक सेलिंग प्रेशर इसको फोर्टी थ्री टू फिफ्टी, फिर उसके बाद फोर्टी थ्री वन हंड्रेड की तरफ ड्रैग कर सकता है, ध्यान रखिएगा। ये हो गया। ऑप्शन का देख लीजिए, ऑप्शन का दिखाएगा आपको फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड पे जम के कॉल राइटिंग है। मैं यही चीज़ हाईलाइट करने की भी कोशिश कर रहा था कि उसके ऊपर अगर निकलेगा ना तो अप मूव पॉसिबल है, ध्यान रखिएगा। पुट राइटर्स फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड पे राइट करके तो बैठे हैं, बट दिक्कत तो है, ठीक है। तो फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड पे जो बड़ी क्वांटिटी राइट करके बैठे हुए हैं ये लोग, अगर किसी कारण से मार्केट टिकता है बिलो फोर्टी थ्री फोर हंड्रेड, तो ये जो in the money forty three five hundred put writers है, शार्प डाउन आपको ट्रिगर करके दे सकते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। आते हैं मेजर स्टॉक चार्ट्स पे जिनके कारण इंडेक्स में बड़े मूवमेंट्स होते हैं। एच डी एफ सी बैंक कल मार्क करके रखिएगा फिफ्टीन हंड्रेड टेन का लेवल, फिफ्टीन हंड्रेड टेन के ऊपर है या नीचे उस बेसिस पे डिसाइड करिएगा। फिफ्टीन हंड्रेड टेन के ऊपर जब तक है पॉजिटिव बायस है, फिफ्टीन हंड्रेड टेन के नीचे इसमें नेगेटिविटी आ सकती है जो इसको फोर्टीन नाइन्टी तक भी ड्रैग कर सकती है। आईसीआईसीआई बैंक नीचे से शार्प रिकवरी जो इंडेक्स में आई उसमें सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर आईसीआईसीआई बैंक का ही था। ये कल हमने ये डिस्कस किया था कि ये 920, अच्छा आज भी डिस्कस यही किया था, 921 के आसपास का ही लेवल हमने डिस्कस किया, उसके नीचे टूट सकता है, टूटा 915 तक गया, फिर अच्छा रिकवर भी कर गया है। अब मार्क करके इसमें वही, वही करके रखिए 921 का लेवल, 921 के नीचे अगर रहता है नेगेटिव बायस है, 921 के ऊपर रहता है तो पॉजिटिव बायस है। आ, फिर उसके बाद आते हैं हम अपना एक्सिस बैंक में, तो ये भी अच्छा खासा ही रिकवरी दिखाया है। 995 का लेवल इसमें मार्क करके रखिएगा, जब तक 995 के ऊपर है पॉजिटिव बायस ही है, 995 के नीचे इसमें नेगेटिविटी का चांस है। कोटक कल मैंने डिस्कस भी किया था कि जब तक 1770 के नीचे रहता है ये स्लाइड कर सकता है 1740 तक, 1740 के पास ही जाके एवरेज क्लोजिंग किया है, 1740 के नीचे वापस जाएगा तो फिर से स्लाइड ये कर सकता है, एंड पोजिशनली इस बार ये ज़्यादा टूट सकता है, ध्यान रखिएगा।
बजाज फाइनेंस ये थोड़ा सा रिकवरी दिखाया है, 7100 का लेवल इसे मार्क कर लीजिए, 7100 के नीचे वीकनेस आ सकती है। एसबीआई जैसे मैंने डिस्कस किया था 562 के नीचे जब तक है वीकनेस कंटिन्यू रहेगा। आज 555 के पास जाके बाउंस किया है, कल मार्क करके रखिएगा 558 का लेवल, 558 के नीचे फिर से वीकनेस आ सकता है और इस बार 555 फर्स्ट सपोर्ट दिखेगा, बट 555 अगर तोड़ा तो 550, 545 तक इजीली अप्रोच कर सकता है, ये ध्यान रखिएगा। इन्फी अब इसमें पता नहीं कौन सी माता आ गई थी, अचानक से ये ऐसा शूट किया, निफ्टी को भी शूट कराया। चलिए थैंकफुली आज बैंक निफ्टी फोकस ज़्यादा था, नहीं तो आज तो बढ़िया से ये उखाड़ ही देता सबको। मार्क करके रखिए इसमें 1455 का लेवल पहले से ही मैंने मार्क किया हुआ है, वही रेंज के पास ये आया है। 1455 के नीचे अगर ये आता है तो 1445, 1435 तक ये स्लाइड कर सकता है, ध्यान रखिएगा। बट जब तक 1455 के ऊपर है पॉजिटिव बायस रखिएगा। रिलायंस पता नहीं ये थोड़ा सा बुलिश हुआ है, एक दो न्यूज़ इसका फ्लो हो रहा था, अब अच्छा न्यूज़ है बुरा न्यूज़ है पता नहीं क्या समझ में आया है, आजकल तो कुछ समझ में भी नहीं आता, इंटरप्रिटेशन ही गलत हो जाता है। एनीवेज 2380 का लेवल मार्क करिएगा, 2380 के नीचे इसमें वीकनेस है, जब तक उसके ऊपर है पॉजिटिव बायस इंटैक्ट रखिएगा। यूएसडी आईएनआर अब वही है, दो तीन दिन से फिर कंसोलिडेट ये करने की कोशिश कर रहा है। 83.3 के ऊपर जब तक है पॉजिटिव बायस ही इसमें रखिएगा, इसमें नेगेटिविटी लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्रूड ऑयल देखिए अच्छा खासा ये टूटा है। मैंने सुबह ग्रुप में क्या लेवल डाले थे, ग्रुप में भी मैंने शायद यही लेवल डाला था कि सिक्सटी फोर सिक्सटी या समथिंग ऐसा डाला था कि उसके नीचे वीक हो सकता है। अब इसमें ऊपर का मूव सिक्सटी फोर सिक्सटी के ऊपर ही आएगा, उसके पहले नहीं आएगा। गोल्ड टाइम कंटिन्यूस बुलिश चल रहा है, sixty one, sixty one thousand one hundred का लेवल ध्यान रखिएगा, जब तक इसके ऊपर है पॉजिटिव बायस इंटैक्ट है, स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाइए। सिल्वर सेवेंटी टू फाइव हंड्रेड के ऊपर अब रियल अपस्विंग मिलेगा, जब तक उसके ऊपर नहीं निकलता फ्रेश अप मूव तो नहीं मुश्किल है। एंड डाउन मूव का इसमें अभी मैं डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि 73,000 के नीचे ही ये वीक होगा, उसके पहले तो वीक नहीं होने वाला। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।